Hi everyone, welcome to study spring. और आज हम लोग फिर से डिस्कस करेंगे अपना session 19, जो geography का क्वेश्चन होगा, 15 क्वेश्चन होगा और ये बेस्ड होगा एनसीईआरटी के क्लास 6 टू 12 के क्लासेस पे, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से और आपके बेसिक नॉलेज को बूस्टअप करने के लिए। बिफोर टू बिगिन, अगर आपको ऐसा लगता है कि ये चैनल आपके लिए डेडिकेटली वर्क करती है और ये क्वेश्चंस आपके लिए रिलेवेंट होते हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब और शेयर कीजिए, क्योंकि ये हमारे motivation का एक बहुत बड़ा कारण होता है। साथ में आप हमारे वीडियोस के पीडीएफ हमारे टेलीग्राम चैनल study spring से डाउनलोड कर सकते हैं, जो टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट है। चलते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। पहला क्वेश्चन आपके पास है, आपके स्क्रीन पर है, जो है अचानक मार और सीता नदी वन्य जीव अभयारण्य कहाँ स्थित है। आंसर कीजिएगा आप लोग इसका। टाइमिंग स्टार्ट किए हैं आपके लिए हम लोग। आपके पास ऑप्शन था बिहार, तेलंगाना, चंडीगढ़ और छत्तीसगढ़। बिल्कुल बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें से दोनों में से कोई एक बार बार एग्जाम में आता है, या तो आपका अचानक मार आता है या फिर सीता नदी, दोनों में से कोई एक आ जाता है एग्जाम में और बार बार ट्रेंडिंग में रहता है ये सब। तो टाइम अप होता है, इसका राइट आंसर आपका ग हो जाएगा। ये छत्तीसगढ़ में स्थित है ये दोनों। बट ये एक चीज आप क्लियर कीजिए कि ये राष्ट्रीय उद्यान नहीं है बल्कि वन्य जीव अभयारण्य है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भगवान महावीर जिसको मोल्लेम के नाम से जानते हैं, ये वन्य जीव अभयारण्य कहाँ स्थित है? आंसर कीजिएगा आप लोग इसका। अभी एक दो एक और क्लासेस जो आपके चलेंगे वो ऐसे ही वन्य जीव अभयारण्य से रिलेटेड होगा, क्योंकि ये एग्जाम में आजकल ट्रेंडिंग बन के आया हुआ है और इस ट्रेंड को खत्म करने के लिए एक बहुत बेस्ट तरीका है कि आप अपना प्रिपरेशन इस लेवल तक लेकर के जाइए कि आपकी चीजें जो है वो क्लियर होती चली जाए। बिल्कुल, तो भगवान महावीर वन्य जीव अभयारण्य जो है वो आपका गोवा में स्थित है। इसका राइट आंसर आपका क हो जाएगा। चीजें क्लियर होते चले जाएंगे, बट मैंने जैसे आपको पहले बताया कि आपने अपना जो नोटबुक है उस नोटबुक को क्लियर कीजिए और नोटबुक को क्लियर करके केवल आप याद कीजिए। और इससे और बेस्ट तरीका है कि जब आपके क्लासेस प्रीमियर होते रहे, जब आपके क्लासेस प्रीमियर होते हैं उस वक्त शाम में 7 बजे आपका नोटिफिकेशन जो है जैसे ही आता है, आप नोटिफिकेशन को ऑन करके और फिर उस वक्त प्रीमियर में जो है अपने आंसर देते चले। इससे आपको दो फायदा होगा। एक तो ये फायदा होगा कि आप विद इन 15 सेकेंड आंसर दे रहे हो एज अ टेस्ट सीरीज, ठीक है। दूसरा आपको एक फायदा हो जाएगा कि आप अपने आप को जज कर पाओगे कि आप एनसीईआरटी के पढ़ाई में कहाँ तक एक्सटेंड हो पाए हो। तो बिल्कुल आप इसको जरूर बूस्टअप कीजिए अपने क्वालिटी को यहाँ से इस प्रीमियर क्लास का फायदा उठा करके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानसरोवर वन्य जीव अभयारण्य किस राज्य में स्थित है? आंसर कीजिएगा आप लोग इसका। मानसरोवर वन्य जीव वन्य जीव अभयारण्य किस राज्य में स्थित है? आपके पास ऑप्शन है कर्नाटक, गुजरात, हिमाचल प्रदेश और मध्य प्रदेश। आंसर करते हुए चलिएगा और बिल्कुल मैं उम्मीद करूंगा कि जब ये क्लास प्रीमियर होगी तो आप लोग आंसर किए हुए रहिएगा और जो भी लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं वो सारे लोग इसमें आकर के जुड़े और सारे लोग क्लास में एटलीस्ट जो है वो आंसर जरूर करें, क्योंकि ये क्लास इसीलिए शाम में सात बजे रखा गया है। ये फ्री टाइम होता है आपके लिए और classes more than twelve means less than twelve minute होते हैं, ठीक है। ये जो है बारह मिनट पंद्रह मिनट से कम के क्लासेज होते हैं, तो बारह पंद्रह मिनट आप ऐसे ही जो है वो टिकटॉक में निकालते हो। इसका राइट आंसर जो है वो आपका ख हो जाएगा। नन सरोवर जो है ये आपका गुजरात में स्थित है वन जीव अभयारण्य, और गुजरात में और भी वन्य जीव अभयारण्य है जो आपका ग्रेट इंडियन बास्टर्ड है, दूसरा जो है वो मोरीन है, तीसरा नारायण है और चौथा पूर्णा है, पांचवा जो है वो जंगली गधा है, ठीक है। जंगली गधा जो है वाइल्ड एस के नाम से इसको जाना जाता है, वाइल्ड एस के नाम से जाना जाता है। यह भी बार बार एग्जाम में पूछा जाता है, तो आंसर कीजिएगा इसका, ये सारे का आंसर आपका गुजरात आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक वन्य जीव अभयारण्य हिमाचल प्रदेश में स्थित है? आंसर करो फटाफट आप लोग इसका। अगर ये आप प्रीमियर में देख रहे हो फिर भी आंसर करो, अदरवाइज जब आप इसको देर से देखते हो तो नोटबुक जो होता है उसमें आप जो है क्या करो कि अपना ए बी सी डी का आंसर बना लो और जो है उसको लास्ट में मैच करके देखो कि जो आंसर दिया गया वो सही या गलत है, और जो टाइमिंग यहाँ पे दिया जाता है फिफ्टीन सेकेंड का, उस टाइम के भीतर में इसका आंसर करने का कोशिश करो आप लोग। बिल्कुल इसका राइट आंसर जो होगा वो ख हो जाएगा। ये जो है हिमाचल प्रदेश में स्थित नहीं है, उसका नाम है पूर्णा, ठीक है। पूर्णा वन्य जीव अभयारण्य जो है वो हिमाचल प्रदेश में स्थित नहीं है। बाकी चंद्रताल भी हिमाचल प्रदेश में है, उसके बाद है पोंग डैम झील भी हिमाचल प्रदेश में है और रेणुका, ये सारे वन्य जीव अभयारण्य जो है वो हिमाचल प्रदेश में स्थित है, केवल पूर्णा को छोड़ करके। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा वन्य जीव अभयारण्य जम्मू कश्मीर में स्थित नहीं है? अब आपको स्थित है वाले में तो आप एक ही आंसर दोगे, बट स्थित नहीं है वाले में आपको चार को जानना पड़ेगा तभी आप एक का आंसर दे सकते हो। ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, इसलिए आपको इस तरीके से क्वेश्चन को सेट करके दिया गया है कि आप एटलीस्ट ज्यादा चीजों को समझ पाओ। टाइम ऑफ होता है, इसका राइट आंसर जो है वो आपका ग हो जाएगा। भीम बांध जो है ये जम्मू कश्मीर में स्थित नहीं है। बाकी आपका जो है वो चंगथाल शीत मरुस्थल जम्मू कश्मीर में है, उसके बाद होकेरसर भी जम्मू कश्मीर में है और सूरीनसर मानसर जो है ये भी जम्मू कश्मीर में स्थित है, केवल होकेरसर को छोड़ करके। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा वन्य जीव अभयारण्य झारखंड में स्थित नहीं है? आंसर कीजिएगा फटाफट आप लोग, बहुत सिंपल क्वेश्चन है और आंसर मैं हर एक लोगों से एक्सपेक्टेशन करूंगा, ठीक है।
क्योंकि आंसर आपका जो है हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि जितने आपके लेक्चर दिए जाते हैं उस सारे लेक्चर्स में एटलीस्ट उसका अगर यूटिलाइजेशन सही जगह पर आप कर रहे हो तो आप इस क्वेश्चन का आंसर जरूर दे पाओगे। बिल्कुल टाइम ऑफ होता है, इसका राइट आंसर आपका ग हो जाएगा। दांडेली जो है वन्य जीव अभयारण्य ये झारखंड में स्थित नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बाकी इससे पहले जो है वो डालमा, पारसनाथ और पलामू ये सारे वन्यजीव अभयारण्य झारखंड में स्थित है, एस्पेक्ट दांडेली, दांडेली वन्यजीव अभयारण्य जो है वो झारखंड में स्थित नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा वन्यजीव अभयारण्य कर्नाटक में स्थित नहीं है? अब आप चीजों को देखो, कर्नाटक में कौन सा स्थित नहीं है, आंसर करते हुए चलना। आपके पास पहला जो ऑप्शन है वो है थर्डेकर, दूसरा है दांडेली, तीसरा है घटप्रभा और चौथा है चिंचोली। इसमें से आंसर कीजिएगा आप लोग कि कर्नाटक में कौन स्थित नहीं है। यस, टाइम ऑफ होता है, इसका राइट आंसर जो है वो क हो जाएगा। थर्डेकर जो है ये कर्नाटक में स्थित नहीं है, और एक और दांडेली, घटप्रभा, चिंचोली और ताल कावेरी, ये ताल कावेरी जो है ये भी कर्नाटक में स्थित है, केवल थर्डेकर को छोड़ करके। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस एक वन्यजीव अभयारण्य का संबंध केरल से नहीं है? मतलब कि केरल में कौन सा एक वन्यजीव अभयारण्य नहीं है, आंसर कीजिएगा। ये भी सेम चीज आपसे पूछने पूछा है कि वन्यजीव अभयारण्य मैंने आपको दिया और इसमें से केरल में कौन स्थित नहीं है, आंसर कीजिएगा। पहला है थडेकर, दूसरा है इदुक्की, तीसरा है नैयर और चौथा है बोड़ी। आंसर कीजिए फटाफट आप लोग, टाइम ऑफ होता है। इसका राइट आंसर जो है वो आपका घ हो जाएगा बोड़ी, क्योंकि जो है वो केरल में जो वन्यजीव अभयारण्य है वो थडेकर है, इदुक्की है, नैयर है, साथ में परम्बिकुलम है, मालाबार है, पेरियर है, वायनाड है और कुमाराकाम है। इतने जो वन्यजीव अभयारण्य है वो केरल में स्थित है, ठीक है। और इसके पीछे रीजन केरल का टोपोग्राफी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तातापानी वन्यजीव अभयारण्य किस राज्य में स्थित है? आंसर कीजिएगा फटाफट, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। आपके पास ऑप्शन है बिहार, महाराष्ट्र, झारखंड और मध्य प्रदेश। आंसर करो फटाफट, तातापानी वन्यजीव अभयारण्य किस राज्य में स्थित है? बहुत सिंपल क्वेश्चन है, इसको पढ़ाया गया हुआ था आपको, आंसर करो आप लोग। यस, 15 सेकेंड का जो टाइम दिया गया था वो टाइम ऑफ होता है। इसका राइट आंसर जो है वो आपका घ हो जाएगा, ये मध्य प्रदेश में स्थित है, ठीक है। और इसके बाद जो मध्य प्रदेश में स्थित है वन्यजीव अभयारण्य वो बोरी है, गांधी सागर है, राष्ट्रीय चंबल है, पन्ना है और सोन घड़ियाल है। ये सारे वन्य जीव अभयारण्य जो है ये मध्य प्रदेश में स्थित है। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कलसुबाई हरिश्चंद्र घाट वन्य जीव अभयारण्य किस राज्य में स्थित है? आंसर कीजिएगा, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, फटाफट आंसर करते जाओ आप लोग। कलसुबाई हरिश्चंद्र घाट वन्य जीव अभयारण्य किस राज्य में स्थित है? झारखंड, केरल, महाराष्ट्र, निम्नलिखित में से कोई नहीं। तीन में से कोई एक का आंसर चुनना है। 15 सेकेंड का टाइम अप होने वाला है आपका। बिल्कुल बिल्कुल, और इसका राइट आंसर जो है वो आपका ग हो जाएगा। ये आपका महाराष्ट्र में स्थित है कलसुबाई हरिश्चंद्र घाट। और इसके बाद महाराष्ट्र में जो वन्यजीव अभयारण्य है वो है फंसाड, बोर, मेलघाट, उसके बाद नगजीरा पक्षी, पेनगंगा और उमरेडकार हंडला, ये सारे जो है वन्य जीव अभयारण्य कहाँ स्थित है? तो महाराष्ट्र में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वायु वेग का मापन किसके द्वारा होता है? आंसर करो फटाफट आप लोग। आपके पास ऑप्शन जो है वो आपके पास ऑप्शन है एनीमोमीटर, एनिरॉयड, रेन गेज, निम्नलिखित में से कोई नहीं। फटाफट आंसर करते जाओ आप लोग, इसका बहुत सिंपल क्वेश्चन है। वायु वेग का मापन, एटलीस्ट वो लोग तो जरूर आंसर करो जो RAILWAY का एग्जाम देने वाले हो, क्योंकि RAILWAY वाले में साइंस से इस तरीके के क्वेश्चन आते हैं। कुछ लोग समझते हैं कि ये हमारा फिजिक्स का क्वेश्चन है, बट इसको आप कैटेगराइज नहीं कर सकते हो कि फिजिक्स से पूछा गया या geography से पूछा गया है। यस, टाइम अप होता है आपका, राइट आंसर का हो जाएगा। एनीमोमीटर से वायु वेग का मापन किया जाता है, राइट आंसर का हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, वायुमंडलीय दाब का मापन किसके द्वारा किया जाता है? फिर टाइम स्टार्ट करते हैं आपका 15 सेकेंड का है। विद इन 15 सेकेंड आप आंसर देने का कोशिश करो जब आपके क्लासेस प्रीमियर होते हैं तो, क्योंकि प्रीमियर क्लासेस जो है वो आपको एक ओवरव्यू देता है कि आपका प्रिपरेशन कितना टॉप लेवल तक पहुंचा है। अगर आप 15 सेकेंड में एक क्वेश्चन का आंसर दे रहे हो, मतलब एक स्टेटमेंट को आपको कवर करने में मात्र 15 सेकेंड का समय लग रहा है, केवल ये समझने में कि स्टेटमेंट सही है गलत। और यही प्रैक्टिस आपको एग्जाम में जो है आपके डर को खत्म करेगा। और आप इस क्लास को बहुत सिंपल में ना लेना, क्योंकि ये क्लास जो है वो एनसीईआरटी के क्वेश्चन पे है। और दूसरी बात यह है कि आपके चीज़ों को जब ये कवर करवाएगा ना, तो लास्ट में जब आप स्टेटमेंट पढ़ोगे तो ये एक चीज़ के लिए कंफर्म हो जाओ आप कि चीज़ें आपकी वहां पे फटाफट क्लियर होते चले जाएंगी। वायुमंडलीय दाब का मापन किसके द्वारा होता है? आंसर कीजिएगा आप लोग। टाइम ऑफ होता है, इसका राइट आंसर जो है वो ग हो जाएगा। एनीरॉइड के द्वारा जो है वायु वायुमंडलीय दाब का मापन किया जाता है, इसको एनीरॉइड बोला जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। मध्य समुद्र तल की ऊंचाई मापी जाती है। मध्य समुद्र तल की जो ऊंचाई है वो किसके द्वारा मापी जाती है? अगर ये समुद्र तल है तो इसके इसके जो है वो मध्य की जो माप है इस किसके द्वारा मापी जाएगी? आंसर कीजिएगा आप लोग इसका। बहुत सिंपल क्वेश्चन है बट थोड़ा सा डिफिकल्ट जरूर है, क्योंकि इसमें चीजें जो है वो उतनी क्लियर आपको नहीं मिल पाएगी और थोड़ा सा कंफ्यूजियस क्वेश्चन जरूर होता है यहाँ पर, क्योंकि एनसीईआरटी के क्वेश्चन है और स्टेटमेंट से ही उठा के हम क्वेश्चन डालते हैं। तो क्लासेस वैसे भी और लोगों के लिए सिंपल नहीं होता है। यस, राइट आंसर आपका ख हो जाएगा। मध्य समुद्र तल की ऊंचाई मापने के लिए हम लोग अल्टीमीटर का यूज करते हैं। ठीक है, लास्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। वर्षा का मापन किसके द्वारा होता है? ये सिंपल क्वेश्चन है, इसका आंसर हंड्रेड में हंड्रेड लोग आना लोगों का आना चाहिए। सौ में से सौ लोग इसका आंसर देंगे, क्योंकि इस क्वेश्चन का आंसर अगर आप नहीं दे रहे हो तो हमारा पूरा पढ़ाना बेकार है फिर आपके लिए। ठीक है, आपके पास ऑप्शन था rain gauge, rain altimeter, rain aneroid और निम्नलिखित में से कोई नहीं। टाइम ऑफ होता है, राइट आंसर आपका क हो जाएगा। रेन गेज के द्वारा हम लोग वर्षा का मापन करते हैं। ये चीज थी आपके, ये क्वेश्चंस थे पूरे। बट आपको लगा कि अगर ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट था तो चैनल को सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिएगा, क्योंकि हमारा motivation का बहुत बड़ा कारण होता है ये। साथ में वीडियोस के पीडीएफ हमारे टेलीग्राम चैनल study spring से डाउनलोड कीजिएगा, टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट है।
आपका सेशन नंबर 19 था। नेक्स्ट क्लास में हम लोग सेशन नंबर 20 को डिस्कस करेंगे, जिसमें फिर से हम लोग 15 क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे जो बेस्ट होगा क्लास 6 टू 12 के एनसीईआरटी पे, और वो होगा geography का। ये था आज के क्लास के लिए, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.